हेलो गाईज, वेलकम बाई नूब लोग और आज हम बना जारे सलवार में मोरी तो सबसे पहले हमने तीन इंच का ये बुकरम फोम या पेस्टिंग कुछ भी ले सकते हैं तो मैंने तीन इंच का ये बुकरम लिया है इसके बाद मैं इसके मोरी के लिए नीचे से कपड़ा फो को दुबारा से मोर देते हैं फिर इसके बाद हम इस पे एक सीधी सिलाई लगाएंगे और एक और सीधी सिलाई लगाएंगे दो सीधी सिलाई लगाके और इस पे जिक जैक बना देंगे सेम ऐसे ही उपर की तरफ दो सीधी सिलाई लगाएंगे दोनों तरफ ऐसे जिक जैक जिक जैक बनाने के बाद हम डेड़ इंच, डेड़ इंच का एक मार्क करेंगे, ऐसे पूरी मोरी पर डेड़ इंच का मार्क कर लेंगे, और सेम ऐसे ही उपर की तरफ भी, यह दोनों निशान हम डेड़ इंच के उपर लगा देंगे, तो यह हमार इंचिटेव से सेंटर लिया और एक बीचो भी सीधी लाइन ड्रो कर देंगे इसके बाद हम चलते हैं मसीन पर और यह हम सीधी एक सिलाई लगा देंगे यह सिलाई लगके तैयार है अब इस पे हम दोनु तरफ से जो हमने ड्रो के निसान लगाए थे उनको तिर्चा करके बीच वाले लेंगे से मिला देते हैं अगर इसे हम निसान लगा के भी कर सकते हैं और सीधा भी अन्दा जिसे भी सिधाई सीधी सिराई कर सकते हैं तो इस परकार यह हमारे निसान लगके तैयार हो गया दोनु तरफ शेम ऐसे हम सिलाई लगा देंगे अब हम जो बीच हमने सेंटर लिया था उस पर राउंड से जो हमारा डेडिन्ज का निसान जापर टिक हुआ है उसके राउंड तक गोल गोल हम जिग जैक की तरह ही बना देते हैं का कि दिखैंड इसका हम धोनों तरफ से करेंगे तो इसमें हमें एक कली की तरह निकलकि आएगा पूल कली से कि जैसे फूल की कली निकलती है उसीतरे से यह हमारे निसान बनके री हो गया अब हम जो डेडिए का हमारे निसान था उसके बीच ओबीच जिक-जैक जिक जैक करके हम ये मशीन चला देंगे तो इस परकार से हमारे व्यूटिफुल मोरी बनके तयार हो जाएगी यह बहुत ही आसान है और बहुत जल्दी बनके तयार हो जाती है बहुत सुन्दर लगती है तो गाइज कैसा लगा मोरी डिजाइन फोमेंट में जरूर बताना तो यह हमारा सलवार मोरी डिजाइन मात्र पांच मेंटरे बनके तयार हो जाएगा तो इस परकार से आप भी बनाएए तो यह हमारे बिलकुल तयार है देख ले तयार होने के बाद देखे गाइज कैसे लगती है यह हमारा मोरी डिजाइन तो वीडियो कैसे लगी कॉमेंट में जरूर बताना प्लीज सस्क्राइब लाइक और सेर थेंक्यू फोर वाचिंग बाई बाई